Dcp mix study channel में आप सभी का स्वागत है। Biology level top and most question part number चौदह। एक सौ इकतीस नंबर Question आपके बीच उपस्थित है। दिल का दौरा किस कारण से होता है? हृदय पर जीवाणु का हमला, हृदय गति का रुक जाना, हृदय में रक्त आपूर्ति की कमी, अज्ञात कारणों से हृदय में बाधा आना। इसमें राइट आंसर होगा विद्यार्थियों, वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी हृदय रक्त में आपूर्ति की कमी। करेक्ट आंसर आपको जानकारी देना चाहेंगे। हृदयाघात जिसे कहते हैं हार्ट अटैक या दिल के दौरे के रूप में जाना जाता है, जिसके तहत दिल के कुछ भागों में रक्त संचार में बाधा होती है, जिससे दिल की कोशिकाएं मर जाती हैं। यह आमतौर पर कमजोर धमनी कला काठिन्य पट्टिका के विदारण के बाद परिहृद, जिसे कहते हैं धमनी के रोध यानी रुकावट के कारण होता है, जो कि लिपिड यानी फैटी एसिड का एक अस्थिर संग्रह और धमनी पट्टी में श्वेत रंग कोशिका यानी विशेष रूप से बृहत कोशिका होता है। स्थानिक रक्त परिणाम स्वरूप रक्त संचार में प्रतिबंध और ऑक्सीजन की कमी से होता है और इसे कह सकते हैं मांसपेशियों को मायोडार्मिकस। एक सौ बत्तीस नंबर Question है, किस सूक्ष्म जीव के द्वारा हेपेटाइटिस बी की बीमारी होती है? वायरस, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, इनमें से कोई नहीं। इसमें राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी वायरस। जी हाँ, करेक्ट आंसर। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि हेपेटाइटिस बी बैक्टीरिया के कारण होने वाली लीवर की एक गंभीर बीमारी है। इसमें लीवर संक्रमित होकर सूज जाता है, जिससे जलन के साथ ही उसकी काम करने के तरीके पर असर पड़ता है। गर्भवती महिला को अगर यह यह नवजात बच्चे तक पहुंच जाता है। नेक्स्ट Question है, डेंगू बुखार के कारण मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसमें कमी हो जाती है? प्लेटलेट्स की, हीमोग्लोबिन की, शर्करा की, जल की। इसमें राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी प्लेटलेट्स की। जी हाँ, करेक्ट आंसर। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि डेंगू बुखार एक संक्रमण है जो डेंगू वायरस के कारण होता है। डेंगू का इलाज समय पर करना बहुत ज़रूरी होता है। मच्छर डेंगू वायरस की संचरित करते या फैलाते हैं और डेंगू बुखार को हड्डी तोड़ बुखार के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इससे पीड़ित लोगों का इतना अधिक दर्द होता हो सकता है कि जैसे इनकी हड्डियां टूट गई हो। डेंगू बुखार के कुछ लक्षणों में बुखार, सिर दर्द, त्वचा पर चेचक जैसे लाल चकत्ते तथा मांसपेशियों और जोड़ों का दर्द शामिल है। कुछ लोगों में डेंगू बुखार एक या दो ऐसे रूप में हो सकता है जो जीवन के लिए खतरा हो सकते हैं। पहला डेंगू रक्तस्रावी बुखार है, जो जिसके कारण रक्त वाहिकाओं, रक्त ले जाने वाली नलिकाएं में रक्तस्राव या रिसाव होता है तथा रक्त प्लेटलेट्स जिनके कारण रक्त जमता है का स्तर कम होता है। दूसरा डेंगू शॉक सिंड्रोम, जिसमें खतरनाक रूप से निम्न रक्तचाप होता है। Next question very most question है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा। मलेरिया किसके द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अंतरित किया जाता है? एसिस मच्छर, क्यूलेक्स मच्छर, एनोफिलीज मच्छर, ये सभी। इसमें राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी एनोफिलीज मच्छर। करेक्ट आंसर। जानकारी देना चाहिए कि ये मलेरिया या दुर्वात एक वाहक जनित संक्रामक रोग है जो प्रोटोजोआ परजीवी द्वारा फैलते हैं। मलेरिया के परजीवी का वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर है। एक सौ पैंतीस नंबर Question है, बीसीजी का टीका कितनी उम्र में लगाया जाता है? दो से तीन वर्ष के भीतर, दस वर्ष में, नवजात पंद्रह दिन के भीतर। इसमें राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर सी यानी नवजात। करेक्ट आंसर। आपको जानकारी देना चाहेंगे इस टीके के दो डोज लगाए जाते हैं। बच्चेदानी के कैंसर की सबसे बड़ी वजह एचपीवी वायरस है। टीका लगने के बाद इस बीमारी से बचाव हो जाएगा। तेरह से उन्नीस साल की उम्र में यह टीका लगाया जाता है। नेक्स्ट Question, जीका वायरस का वाहक कौन सा मच्छर है? क्यूलेक्स, एडिस, एनिफिलिस, क्यूलिसिटा। तो राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, करेक्ट आंसर। आपको जानकारी देना चाहेंगे जिनका विषाणु फ्लाविडिरेडेड जिसे कहते हैं विषाणु परिवार से हैं, जो दिन के समय सक्रिय रहते हैं। इंसानों में यह मामूली बीमारी के रूप में जाना जाता है जिसे जीका बुखार, जीका या जीका बीमारी कहते हैं। जीका
जीका वायरस रोग मुख्य रूप से एडीज मच्छरों द्वारा प्रसारित एक वायरस के कारण होता है जो दिन के दौरान काटता है। विद्यार्थियों आपसे आग्रह है कि इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इससे भी Question पूछ सकते हैं। नेक्स्ट Question, सभी Question मोस्ट हैं। दही जमाने में निम्नलिखित में से किस सूक्ष्मजीव का प्रयोग किया जाता है? Acetobacter, Leuconostoc, Bacillus, Lactobacillus. Right answer option number D, Lactobacillus. Correct answer. आपको जानकारी देना चाहेंगे कि लैक्टोबैसिलस एक जीवाणु है जो स्त्रियों की योनि में तथा मानवों के आहार नाल में पाया जाता है। इनका आकार दंड रॉड जैसा होता है। इसके अलावा यह जीवाणु दूध से दही बनाने में सहायक होता है। Next question, very most question, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है? विषाणु, जीवाणु, कवक, शैवाल। इसका राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी विषाणु। देखना करेक्ट आंसर है कि नहीं? जी हाँ, करेक्ट आंसर है। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि खसरा श्वसन प्रणाली में वायरस, विशेष रूप से मोरबिली वायरस के जीन्स परी या पैरामिक्सो वायरस से के संक्रमण से होता है। मोरबिली वायरस भी अन्य पैरामिक्सो वायरसों की तरह ही एकल असहाय नकारात्मक भावना वाले आरएनए वायरस द्वारा घिरे होते हैं। इसके लक्षणों में बुखार, खांसी, बहती हुई नाक, लाल आंखें और एक सामान्यीकृत मैकुलोपापुलर एरिथेमाटस चकत्ते भी शामिल हैं। नेक्स्ट Question, लिटमस किसमें से निकाला जाता है? हल्दी, सिनकोना की छाल, लाइकेन, मशरूम। तो इसका राइट आंसर होगा विद्यार्थियों, वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी लाइकेन। ये करेक्ट आंसर। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि लिटमस जल में घुलनशील विभिन्न रंजकों का एक मिश्रण होता है जो थैलोफाइटा समूह के लिचेन यानी लाइकेन नामक पौधे से निकाला जाता है। प्रायः इसे सूचक की तरह उपयोग किया जाता है। लिटमस विलयन जब न तो अम्लीय होता है न ही क्षारकीय, तब यह बैंगनी रंग का होता है। नेक्स्ट Question, कुरुंजी पुष्प के 12 वर्ष में एक बार खिलने का कारण है प्रकाश अवधि, अदीप्त अवधि, फ्लोरोजियन स्राव, उपरोक्त सभी। इसमें राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी फ्लोरिजन स्राव। करेक्ट आंसर आपको जानकारी देना चाहेंगे नील कुरुंजी या कुरुंजी जिसे कहते हैं स्ट्रोबिलेंथस कुंथिनिया दक्षिण भारत के पश्चिम घाट के 1800 मीटर से ऊंचे 16 घास के मैदानों में बहुतायत से उगने वाला एक पौधा है। नीलगिरी पर्वत को अपना नाम इन्हीं नीले कुरंजी के पुष्पों से आच्छादित होने के कारण मिला है। यह पौधा 12 वर्षों में एक बार ही फूल देता है। इससे ही पॉलियन लोग इस पौधे की आयु का अनुमान लगाते हैं। Thanks for watching students. ऐसे ही लगे रहिए Dcp mix study channel पर और सभी विषय के competition को टॉप करिए। ख़ास तौर से मैं biology पढ़ाता हूँ और कोशिश करता हूँ कि आपको मेरी video पसंद आई होगी और अपने मित्रों के पास शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इस video का लाभ उठा सकें और अपने competition में अच्छा मार्क ला सकें। धन्यवाद।